हेलो दोस्तों, मेरा नाम है कबीर, आप देख रहे हैं हमारे यूट्यूब चैनल जिसका नाम है ADVANCE LIFE। ये वीडियो सिर्फ AEPS रिटेलर के लिए है और आज हम बात करेंगे AEPS FAILED के बारे में। फेल्ड जो होता है वो सर्वर ख़राब होने के कारण फेल्ड होता है और इस फेल्ड से हम बच नहीं सकते। अगर सर्वर ख़राब होगा और उसी टाइम हम कस्टमर का विड्रॉल करेंगे तो फेल्ड ज़रूर होगा। ज़्यादातर होता नहीं है, फिर कभी-कभार हो जाता है। अब कभी-कभार हो जाता है तो वो सबसे बड़ी प्रॉब्लम हो, हो आती है रिटेलर के लिए। नॉर्मली एक अगर कस्टमर हमारे पास आता है पैसा निकालने के लिए तो सबसे पहले हमें जो करना है उस कस्टमर का हमको पहले बैलेंस जानना है, उसके खाते में है कितना। अब बैलेंस जानने के लिए हमें बैलेंस इंक्वायरी तो करना ही पड़ेगा। हम बैलेंस इंक्वायरी करते हैं फर्स्ट टाइम कस्टमर का। अगर कस्टमर के खाते में तीन हज़ार रहता है और कस्टमर बोलता है कि सर मेरे को दो हज़ार निकाल के दो, और हम उस टाइम उस रिटेलर का पैसा जब निकालने जाते हैं उस टाइम सर्वर ख़राब रहता है और वो पैसा फेल हो जाता है। अब कस्टमर को पैसा चाहिए, अब कस्टमर का हमको समझाना समझाना है क्योंकि वो पैसा कस्टमर के खाते से तो डेबिट हो चुका है, लेकिन मेरे या फिर हमारा AEPS जो वॉलेट होता है उस पर आकर क्रेडिट नहीं होता है। लेकिन वो पैसा एक्चुअली वो बैंक में भी रह सकता है या फिर N P C का, N P C I के पास रह सकता है, कहीं भी रह सकता है। किंतु अब नॉर्मली हमको जो पता है वो पैसा तीन से सात दिन के अंदर वर्किंग डेट के अंदर, अगर बैंक हॉलीडे अगर नहीं रहेगा, अगर छुट्टी नहीं रहेगा तो सात दिन के अंदर वो पैसा आकर रिवर्स होता है। अब कस्टमर तो कस्टमर को तो पैसा चाहिए ना, अब कस्टमर तो समझेगा नहीं, तो आपको समझा समझाना है कि सर आपका जो पैसा है आपके खाते से निकल चुका है और वो पैसा हमारे वॉलेट में आ, आया नहीं है या फिर हमारे पास आया नहीं है। कस्टमर को समझाना है। अब कोई कोई रिटेलर है जो कस्टमर का जब पैसा डेबिट होता है तो कस्टमर को समझाते नहीं है, कस्टमर को सिर्फ बोल देता है कि सर आपका पैसा विड्रॉल नहीं हो रहा है, लेकिन वो पहले से ही डेबिट हो चुका है। अब वो कस्टमर तो दूसरे कोई रिटेलर के पास जाएगा, क्योंकि रिटेलर अभी जो है मार्केट में सबसे ज़्यादा AEPS रिटेलर है, कोई भी दुकान पर ये AEPS का काम करता है। अब कस्टमर को तो पैसा का ज़रूरत है। अब जब वो कस्टमर दूसरे दुकान में जाएगा पैसा निकालने के लिए, अब उस दुकानदार अगर बोलेगा कि तुम्हारे खाते में पैसा ही नहीं है दो हज़ार पैसा नहीं है, तीन हज़ार था, दो हज़ार तो डेबिट हो चुका है, अब पैसा नहीं है, तुम्हारे खाते में सिर्फ एक हज़ार पड़ा हुआ है। और वो रिटेलर बोलेगा ना, सॉरी, वो कस्टमर बोलेगा कि सर मेरे खाते में तो तीन हज़ार है। तो वो रिटेलर बोलेगा आप जिनके पास पहले गए थे पैसे विड्रॉल करने के लिए उनके पास जाइए, उनके पास ही कुछ होगा। अब कस्टमर आता है आपके पास और चिल्लाता है, कुछ समझे ना समझे ही आपसे चिल्लाता है कि सर पैसा आपने निकाल लिया, आपको हमको पैसा चाहिए। तो ये होने से पहले आपको पैसा उस सॉरी उन कस्टम उस कस्टमर को पहले से समझा देना है कि सर ये सर्वर ख़राब होने के कारण आपके खाते से ये पैसा डेबिट हो चुका है और मेरे वॉलेट पर या फिर मेरे पास पैसा वो आया नहीं है, वो पैसा तीन से सात दिन के अंदर आपके ही खाते में जाएगा। अगर छोटा मोटा अमाउंट होगा तो कस्टमर शायद सह लेगा कि ठीक है तीन या सात दिन हम देख लेते हैं। अगर ज़्यादा बड़ा अमाउंट होगा जैसे कि टेन थाउजेंड, दस हज़ार, तो कस्टमर आपसे वो पैसा लेगा क्योंकि अमाउंट थोड़ा नहीं है, ज़्यादा है। अब मेरे को पूछोगे कि मैं क्या करूँगा अगर मैं उस जगह रिटेलर हुआ और कोई कस्टमर का ऐसा होता है, तो मैं नहीं चाहता कोई कस्टमर मेरे से झगड़े और उनके साथ साथ और भी कस्टमर इन बातों को जाने। अगर क्योंकि कस्टमर को उतना समझ है नहीं कि ये प्रॉब्लम क्या है, कस्टमर सोचेगा कि शायद वो जो रिटेलर है ऐसा ही करता है, कस्टमर का पैसा निकाल के अपने पास रखता है और कस्टमर को पैसा नहीं देता है, लेकिन फेल्ड क्या है ये तो समझ में नहीं आएगा ना कस्टमर को। तो हमको कस्टमर को समझाना है, समझाने के बाद अगर नहीं समझाता है तो आप अगर उसके अगर दस हज़ार फेल होता है तो पाँच हज़ार दीजिए और बोलिए कि सर आप सात दिन बाद आकर आप हमसे फिर पाँच हज़ार लेके जाइए, आपके खाते में जाएगा, आप विड्रॉल करिए और पाँच हज़ार फिर से लेके जाइए। अगर ऐसा कोई कस्टमर है क्या जो आपसे वो पूरा पैसा लेगा, अगर पूरा पैसा लेता है तो मेरा शायद कहना है कि आप उसको पैसा दीजिए और उनका आधार कार्ड, बैंक बैंक का पासबुक जो है उन अप, अपने पास रखिए और उनका मोबाइल नंबर रखिए और साथ में और दो एक कस्टमर के साथ दो एक कस्टमर और रहेगा या फिर कोई दूसरा आदमी रहेगा, उनके साथ बात करिए कि सर ये हो गया है, आपका डॉक्यूमेंट्स हमारे पास रखिए, आप ले पैसा लेके जाइए, आपको जब हम कॉल कर कर बुलाएंगे आप आइए और विड्रॉल करके दीजिए। अब सबसे बड़ा दूसरा जो प्रॉब्लम होता है, आप रिटेलर जितने भी रिटेलर है मालूम है क्या तीन या सात तीन से सात दिन के अंदर पैसा आ जाता है, लेकिन कभी कभार, ज़्यादातर नहीं, कभी कभार ऐसा होता है कि तीन से सात दिन भी हो जाता है, वर्किंग डेट निकल जाता है, फिर भी कस्टमर के खाते में वो पैसा नहीं आता है, तब बड़ी मुश्किल पड़ता है।
अब जो भी आप कंपनी का AEPS चलाते हो, उस कस्टमर केयर को कॉल करोगे और बताओगे, सर ये हमारा फेल हुआ था ये तारीख को और हमारा सात दिन गुजर चुका है, लेकिन मेरे रिटेलर के सॉरी कस्टमर के खातों में वो पैसा क्रेडिट नहीं हुआ है, रिवर्स नहीं हुआ है। अब एक ही आंसर आएगा वो कस्टमर केयर से कि आप जो कस्टमर का खाता है, मतलब पासबुक है, उसको अपडेट कराइए और वो अपडेट को कंप्लेन करवाइए कराइए। अब ये बड़ा सबसे बड़ा मुश्किल भरा काम है। आपका सुका आपका सॉरी आपका शॉप दुकान है, आप तो पहले से ही बिज़ी हैं दुकान पर। अब कस्टमर बोलेगा सर हम इतना नहीं जानते, आपसे हमने पैसा निकाला, आपके यहाँ पर जो होने का हुआ है, हम इसमें लफड़े में नहीं पड़ेंगे, आप हमको पैसा दीजिए, हमको क्लियर कीजिए। अब आप उनको पैसा भी देंगे, फिर उनके खाते में पैसा भी जाएगा। अब पूरा काम आपको ही करना है। आप जितना भी नोटिस बोर्ड लगाइए, जितना भी आप बात करिए, जितना भी लोगों को बुलाइए, कोई काम नहीं होगा। जो मार्केट में हो रहा है वही बता रहे हैं आप। आप एक नोटिस बोर्ड टांग दिया, उसमें लिखा हुआ अगर ऐसा कुछ होता है तो आप बैंक पे जाइए और कंप्लेन कीजिए कि हमारा ये पैसा ये हो गया है। कस्टमर को लफड़े में नहीं पड़ना है। आप उनसे अगर सही से बात करेंगे, जो सही तरीका है वो अगर आप आजमाएंगे तो ही आपका वो कस्टमर रिपीट आपके पास आएगा। अगर उनसे झगड़ते हो या फिर कुछ आ, मतलब ऐसा कुछ बोलते हो या ऐसा ऐसा, तो वो कस्टमर दूसरी बार आपके पास नहीं आएगा, साथ में और भी दो चार कस्टमर आपके पास नहीं आएगा, आपका बिजनेस डाउन हो सकता है। और एक चीज़, जो भी AEPS का काम करते हो, जो भी जो भी रिटेलर AEPS का काम करते हो, आपके नज़दीक में जितना भी बैंक है, उन बैंक वालों से आपका संपर्क अच्छा होना चाहिए, तो सबसे बड़ी अच्छी चीज़ है। अगर कस्टमर, अगर आपके साथ बैंक का रिलेशन सही नहीं रहेगा, अगर आपके साथ बैंक के स्टाफ के कोई मतलब जान पहचान नहीं रहेगा, तो थोड़ा सा दिक्कत हो सकता है। अगर आपका जान पहचान होगा, रिलेशन रहेगा, तो आप उस कस्टमर का अकाउंट या फिर कस्टमर को साथ में लेकर या फिर कस्टमर का पासबुक लेकर, कुछ भी लेकर आप वहाँ पर वहाँ से स्टेटमेंट निकाल सकते हैं और उस स्टेटमेंट स्टेटमेंट को कंप्लेन कर सकते हैं। एक चीज़ सबसे बड़ी चीज़ जो है वो है AEPS का पैसा। अभी तक जितने जितना हमने देखा है, अभी तक कोई भी पैसा अटका नहीं है, पूरा पैसा कस्टमर को मिला है ये फेल होने के कारण। लेकिन कस्टमर क्या है, कस्टमर को पैसा का ज़रूरत है, कस्टमर मानेगा नहीं भाई।